हेलो फ्रेंड्स, मैं अपूर्वा और मेरे किचन में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब ठीक होंगे। आज शेयर करूंगी Karwachodh Special Rabadi, जो आप सबको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे और उसमें थोड़ा देसी घी डालेंगे। टिश्यू पेपर लेंगे और उससे कढ़ाई पे चारों तरफ घी लगा देंगे ताकि दूध हमारा चिपके नहीं। को हमें अच्छे से कोट कर लेना है। और अब हम डालेंगे कढ़ाई में दूध। तो यहाँ पर मैंने फुल पैट दूध लिया है, वन लीटर। आप कोई भी दूध ले सकते हैं। हम स्टर्न करते हुए दूध को गर्म करेंगे। मिक्सी का जार लेंगे और अभी हम डालेंगे इसमें शुगर। तो यहाँ पर मैंने वन थर्ड कप शुगर ली है। मेरे हिसाब से शुगर काफ़ी है, आप चाहे तो मीठा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और अभी हम डालेंगे केसर। पच्चीस से तीस स्टिक है केसर की। अब हम इनको ग्राइंड कर लेंगे। दूध भी हमारा उबलना शुरू हो गया है और अभी हम इसमें डाल देंगे पिसी हुई शुगर और केसर। हम इसे मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम हम फुल रखेंगे, लेकिन दूध को हमें कंटिन्यू चलाते रहना है। देख सकते हैं दूध में केसर डालते ही कलर चेंज हो गया है। दूध में जो भी मलाई आएगी किनारे पर हम करते रहेंगे और किनारे की मलाई को हमें हटाना नहीं है। इससे रबड़ी बहुत ही टेस्टी बनती है। इसी तरह से हम मलाई हटाते हुए दूध को गर्म करते रहेंगे। दूध थोड़ा गाढ़ा हो गया है और अभी हम इसमें डालेंगे थोड़े ड्राई फ्रूट्स, जिसमें मैंने लिए हैं कटे हुए बादाम। थोड़े बादाम मैं बाद में काम लूँगी। कटे हुए काजू डाल देंगे। थोड़े काजू भी हम बचाएंगे, वो भी हम बाद में काम लेंगे। हम इसे कंटिन्यू चलाते हुए कुक करेंगे। बस मलाई को इसी तरह से किनारे किनारे करते हुए हमें कुक करना है। आप देख सकते हैं दूध की क्वांटिटी थोड़ी कम हो गई है और अभी हम इसमें डालेंगे पनीर। हाथ से इसे तोड़ते हुए मसलते हुए पनीर को डालूंगी। प्लेट में माने तो पचास ग्राम पनीर है। इसी तरह से हम सारे पनीर को मसलते हुए डालेंगे। पनीर को अच्छे से मिक्स कर देंगे और दूध को हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे। दूध को कुक होते हुए करीब बीस मिनट हो गई है और आप देख सकते हैं दूध की क्वांटिटी भी थोड़ी कम हो गई है। दूध में गाढ़ापन आना शुरू हो गया है। दूध को अब हमें कंटिन्यू चलाते रहना है, इसे नहीं छोड़ना है, नहीं तो रबड़ी हमारी जलने का डर रहेगा। रबड़ी बनकर तैयार है और अभी जो किनारे पे मलाई लगी है उसे हम छुड़ा लेंगे।
चारों तरफ़ के किनारों से हमने मलाई हटा ली है और अभी हम गैस की फ्लेम कर देंगे बंद। आप देख सकते हैं दूध एकदम गाढ़ा हो गया है और इसमें दाने दाने भी आ गए हैं तो रबड़ी हमारी बनकर तैयार है। एक सर्विसिंग बाउल लेंगे और उसमें हम रबड़ी को ट्रांसफ़र कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी रबड़ी हमारी बनकर तैयार हुई है, आप देख सकते हैं। आप इस रबड़ी को करवा चौथ पर बनाकर इंजॉय कर सकते हैं। रबड़ी बनाने में जितनी आसान है, उतनी खाने में बहुत ही टेस्टी बनती है। अभी हम रबड़ी को थोड़ा गार्निश कर देंगे कटे हुए बादाम और कटे हुए काजू से। कटे हुए पिस्ता से भी गार्निश कर देंगे। टेस्टी सी रबड़ी हमारी बनकर तैयार है, आप इसे इंजॉय कर सकते हैं। मेरी रेसिपी अगर पसंद आती है तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और हाँ, बेल आइकन का बटन ऑल पर सेट कर दीजिए ताकि मेरा जो भी नया वीडियो आएगा वो सबसे पहले आप तक पहुँचे।